गुड मॉर्निंग, नमस्कार सभी को। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके पसंदीदा यूट्यूब चैनल TOPPER'S CHOICE में। दोस्तों मैं हूं अनिल सिंह। डेली यूज english sentences की सीरीज में आज हम आपके लिए लाए हैं कुछ स्पेशल टाइप के फ्रेजेस। जी हाँ, जैसे कि देर से ही आ, सही पर आना जरूर, उससे बात करने की क्या ज़रूरत है, तुम तो बड़े झूठे निकले, तुम्हें यह काम करना पड़ा, आगे से ऐसा मत करना। इस तरह के कुछ सेंटेंसेस में जो फ्रेजेस यूज़ करते हैं, फ्रेजेस यूज हुए हैं, जैसे कि देर से ही सही पर काम करने की ज़रूरत नहीं है, आ, तुम तो बड़े झूठे निकले, ये काम करना पड़ेगा, आगे से ये चीज़ मत करना। तो ऐसे फ्रेजेस के लिए हम लोग क्या स्ट्रक्चर यूज़ करते हैं, आइए देखते हैं। चलिए देखते हैं पहला फ्रेज, पहला यूज, देर से ही सही पर। इसके लिए हम लोग ये वाला स्ट्रक्चर यूज करेंगे, ये फ्रेज यूज करेंगे, it's okay even if late but, it's okay even if late but. Okay, याद रखना इसको, it's okay even if late but, it's okay even if late but. Okay, let's see the examples. देर से ही सही पर आना जरूर, देर से ही सही पर आना जरूर, it's okay even late but must come, it's okay even late, it's okay even if late but must come. Okay, second example देखेंगे, देर से ही आ, सही पर वो मान गई, देर से ही सही पर वो मान गई, it's okay even if late but she agreed, it's okay even if late but she agreed. Next example देखते हैं, देर से ही सही पर तुम्हें अक्ल तो आई, देर से ही सही पर तुम्हें अक्ल तो आई। स्ट्रक्चर वही यूज करेंगे जैसा हम लोग करते चले आ रहे हैं। It's okay even if late but you got wisdom, it's okay even if late but you got wisdom. आगे बढ़ते हैं, देर से ही सही पर तुम्हें नौकरी तो मिल गई, देर से ही सही पर तुम्हें नौकरी तो मिल गई। स्ट्रक्चर वही यूज करेंगे, फ्रेज वही यूज करेंगे, it's okay even if late but you got the job, it's okay even late, even late, if का यूज नहीं वहां पर, यहाँ पे इफ यूज करेंगे, it's okay even if late but you got the job. Next देखेंगे, देर से ही सही पर मेरा काम करना, देर से ही सही पर मेरा काम करना, it's okay even if late but do my work. Okay, यहाँ पर इफ का यूज जरूर किया जाएगा, it's okay even if, even if का यूज होगा, इसलिए यहाँ पर इफ लगा देते हैं।
It's okay even if late but do my work. Okay, देखते हैं नेक्स्ट यूज, ना पड़ा। ओके, पास्ट का ये टेंस है हमारा पास्ट का, और पास्ट में कोई काम करने की आपको मजबूरी होती है तो उसके लिए हम लोग ये वाला यूज़ करते हैं, ये वाला phrase had to and then verb की first form. Okay, for example मुझे वहाँ जाना पड़ा। देखिए गया तो वहाँ पर, लेकिन उसके जाने में मजबूरी दिख रही है, उसकी इच्छा नहीं दिख रही है। जब इच्छा नहीं दिखती, मजबूरी होती है, तो फिर वहाँ पर हम हैड टू का यूज़ करते हैं। जब वो खुद से जाता है तो फिर हम हैड टू का यूज़ नहीं करते। जैसे मुझे वहाँ जा, जाना था तो फिर आई वॉज टू गो करते हैं। ओके, यहाँ पर मजबूरी है, मुझे वहाँ जाना पड़ा, इसलिए हैड टू का यूज़ करते हैं। जैसे कि मुझे वहाँ जाना पड़ा, I had to go there. Next, मुझे तुम्हें मेरा इंतजार करना पड़ा, तुम्हें मेरा इंतजार करना पड़ा, you had to wait for me, you had to wait for me. Had to का इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पर, वो आपकी फर्स्ट फॉर्म लगाना है। उसके बाद में मुझे पूछना पड़ा, आई हैड टू आस्क, मुझे पूछना पड़ा, आई हैड टू आस्क। मुझे दिखाना पड़ा, आई हैड टू शो, मुझे दिखाना पड़ा। मुझे आना पड़ा, I had to come. Okay, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट यूज, तुम तो बड़े डॉट डॉट निकले। Okay, turn out to be so. देखिए सबसे पहले सब्जेक्ट लगा देंगे, यू टर्न आउट या फिर ही टर्न आउट, उसके बाद में टू बी सो, और उसके बाद भी वो जो निकला, झूठा निकला कि सच्चा निकला, जो भी निकला उसकी इंग्लिश लिख देंगे। Let's see the examples. तुम तो बड़े झूठे निकले, तुम तो बड़े झूठे निकले, बहुत ही कॉमन चीज़ है, पॉपुलर है हमारे डेली लाइफ में, ऐसा आ, बोलते रहते लोग, तुम तो बड़े झूठे निकले। तो इसको इंग्लिश में कैसे हम लोग बोलेंगे, you turned out to be so liar, you turned out to be so liar. झूठे की इंग्लिश होती है लायर, और सब्जेक्ट हम लोग पहले लगा देंगे, you turned out to be so liar. तुम तो बड़े चालो निकले, चालो की इंग्लिश होती है क्लेवर, कनिंग, तो you turn out to be so clever. Next देखते हैं, तुम तो बड़े तेज निकले। ओके, तेज की इंग्लिश होते हैं smart, you turned out to be so smart. तुम तो बड़े तेज निकले, you turned out to be so smart. Next, तुम तो बड़े मतलबी निकले, मतलबी का मतलब होता है स्वार्थी यानी कि selfish. You turned out to be so selfish, you turned out to be so selfish. अगला वाला देखते हैं, तुम तो बड़े छुपे रुस्तम निकले। छुपे रुस्तम की इंग्लिश देखिए क्या होती है, gem, hidden gem, hidden gem, gem वैसे होता है रत्न, तो ये फ्रेज है छुपे रुस्तम, इसके लिए हिडन जेम का इस्तेमाल किया जाएगा। ओके, तुम आ, हमारा सब्जेक्ट है इसलिए you turned out to be so hidden gem, so hidden gem, छुपे रुस्तम निकले।
बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला प्रयोग। पड़ेगा, आपको काम, आपको ये काम करना पड़ेगा, ठीक है, मजबूरी है, आपको ये काम करना पड़ेगा, आपकी इच्छा है कि नहीं है, तो इसलिए will have to. Okay, future में है तो विल और मजबूरी है तो हैव टू। एग्जाम्पल्स देखते हैं, तुम्हें वहां जाना पड़ेगा, you will have to go there. जाना पड़ा के लिए हैड टू लगाते थे और इसलिए हमने इसका फ्यूचर भी दे दिया कि you will have to go there. Next, तुम्हें यहाँ आना पड़ेगा, you will have to come here. Next, मुझे यह काम करना पड़ेगा, I will have to do this work. Next, मुझे आज खाना बनाना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर मजबूरी दिख रही है, फ्यूचर की, पास्ट में होती तो फिर हैड टू लगाते, फ्यूचर में मजबूरी है बनाना पड़ेगा तो फिर will have to. Okay, I will have to cook today. याद रखना विल का यूज हम लोग आई वी के साथ भी करते हैं। ओके, वैसे तो नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंस में हमको ये करना चाहिए कि शैल का यूज़ करना चाहिए, लेकिन speaking english में अवॉइड करें, शैल का यूज़ बहुत ही कम होता है, लेकिन इंट्रोगेटिव सेंटेंस और नेगेटिव सेंटेंस में अब भी किया जाता है। ओके, मुझे आज खाना बनाना पड़ेगा, I will have to cook today. अगर सेंटेंस नेगेटिव हो या फिर इंट्रोगेटिव सेंटेंस हो तो फिर शैल का यूज़ आप कीजिए। ओके, आ, मुझे मेरा घर बेचना पड़ेगा, मुझे मेरा घर बेचना पड़ेगा, I will have to sell my house, I will have to sell my house. चलिए नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं आगे से। ठीक है, turned out to be so, यहाँ पर ये मिस्टेक हुई है, ऐसा गड़बड़ है। फ्रॉम नाउ वर्ड ऑनवर्ड्स इसका इस्तेमाल करेंगे, यहाँ पर इसको चलिए करेक्ट करके चलते हैं। फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स, आगे से, from now, from now onwards, आगे से ऐसा मत करना, ठीक है, तो आगे से ऐसा मत करना, ठीक है। सबसे पहले ऐसा मत करना के लिए तो फिर हम लोग यूज करते हैं डोंट डू दिस, ओके, और आगे से के लिए यूज करेंगे फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स। आगे से ऐसा मत करना, आगे से वहां मत जाना, आगे से उससे बात मत करना, आगे से मुझे फोन मत करना, इसके लिए फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स का यूज करते हैं। बाकी रिमेनिंग सेंटेंस जैसे होता है according to tense, according to sentence translate कर दीजिए। आगे से मैं तुम्हें कॉल नहीं करूंगा, सेंटेंस हमारा फ्यूचर में है, इसलिए I shall not call you, और उसके बाद में, उसके पहले या फिर बाद में आप लगाइए फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स। ओके, चाहे सेंटेंस की शुरुआत इसी से करिए, इसी फ्रेज से करिए, from now onwards I will never call to you. Okay, next, आगे से मुझे कुछ, मुझसे मुझ, कुछ मत छुपाना, आगे से मुझसे कुछ मत छुपाना, from now onwards don't hide anything to me.
आगे से ऐसा नहीं होना चाहिए, आगे से ऐसा नहीं होना चाहिए। From now onwards it should not happen, आगे से ऐसा नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट, आगे से मुझसे झूठ मत बोलना, आगे से मुझसे झूठ मत बोलना, from now onwards don't tell a lie to me. Thanks for watching, have a nice day.